आप दूसरा भी रास्ता चुन सकते थे, लेकिन ये त्याग पत्र ही क्यों दिया? क्योंकि जनता को ले जा सकते थे आप, या फिर आला अधिकारी पे आप एफआईआर कर सकते थे, दूसरा भी रूट अपना सकते थे। आप इससे फ़ायदा सोच रहे हैं। दूसरा कोई आपका विरोधी जो आके पंचायत में फिर से चुनाव होता है, जीतता है, फिर पंचायत का तो हाल फिर भी बेकार रहेगा। हमको नहीं लगता है कि आपने बेहतर किया ये काम करके।
देखिए, हम खास करके सरकार का और इस विभाग के जो माननीय हमारे ग्रामीण विकास
नमस्कार, आप देख रहे हैं उम्मीद 27। अभी हम उपस्थित हैं Arga उसरी में। हम बात करने वाले हैं ऐसे mukhiya का जिनको नाम की या पहचान की कोई ज़रूरत नहीं, कृष्ण कुमार मिश्र उर्फ प्रभाकर जी।
प्रभाकर।
इन्होंने अपने पंचायत के लिए, पंचायत वासियों के लिए, मनरेगा कार्यों के लिए, मनरेगा में जो हो रहे हैं बहुत सारे भ्रष्टाचार, 40-40% देना पड़ता है, ये सब को लेते हुए इन्होंने mukhiya पद से इस्तीफा दे दिया है, जो कि पेपर में भी और बहुत सारी न्यूज़ में कल छपा है। यही मुद्दे को बात करने के लिए हम आए हैं खास उनके पास ही। तो सर, क्या मामला है, थोड़ा हमारे चैनल पे बताएं।
देखिए, मामला जनता जिसके लिए हमको चुनी है और जनता की जो आकांक्षा है उस पर हम खरा नहीं उतर पा रहे हैं। हमने जनता से वादा किया था, अरे 5 साल में हमको प्रत्येक साल क्या क्या करना है, तो इस साल हमारा जो वादा था, जो प्रत्येक गांव के प्रत्येक तालाब में हम आपको 150 से 200 फीट सीढ़ी का निर्माण करवाएंगे। इस संबंध में हमने पदाधिकारी से भी बात किया और कि कैसे उन लोगों का सकारात्मक बात रही मौखिक, और हमने प्रत्येक गांव में 200 फीट 150 फीट सीढ़ी का निर्माण कार्य करवाया। उसके बाद था जो 10,000 वृक्षारोपण का कार्य हम इस साल वित्तीय वर्ष में हम करेंगे। उसमें डीएम साहब आकर इसका उद्घाटन भी किए थे और 7,000 गाछ हमने लगवाने का लगवाया भी। और डीएम साहब के चाहने के बाद भी, डीडीसी के चाहने के बाद भी जो प्रखंड मनरेगा कार्यालय है उसका एंट्री भी नहीं किया और न उस पर की कैसे मतलब कोई ध्यान दिया, जिस कारण 7,000 गाछ में से चूँकि व्यक्तिगत हम लेबर रख करके या खुद मेहनत करके हमने उसको लगवाने का प्रयास किया, लगवाया। उसमें से बहुत सारे गाछ जो है जो माल जाल जो है वह खा गया, उसका हम सुरक्षा नहीं दे पाए। तो इन्हीं सब कारणों से व्यथित होकर और जो विकास चाहिए था हमारी पंचायत में, निश्चित तौर पे इसमें जो मनरेगा कार्यालय का अपेक्षित सहयोग नहीं मिला, इसी से व्यथित होकर हमने त्यागपत्र की विभागीय जो मंत्री हैं, ग्रामीण विकास मंत्री हैं, उनको हमने सौंपा है।
उधर से कुछ अप्रूवल अभी तक मिला?
उस पर तो अपना तो उनका है, जो अपना देखेंगे कि GDM को लिखेंगे या उसको अपना देखेंगे जो भाई क्या बात है, क्या मामला है, नहीं है, तो मतलब जो वो देखेंगे। इस संबंध का सूचना हमने जो हमारे जो विधान पार्षद हैं सुनील चौधरी जी, उनको भी दिया है और वो भी व्यथित हैं। वो भी क्या कहते हैं, जो निश्चित तौर पे जो स्थिति है कार्यालय की, मनरेगा कार्यालय की, उससे वह भी व्यथित हैं।
आपको बता दें कि 26 पंचायत में आज तक मैंने कभी नहीं सुना कि कोई mukhiya ऐसा किया है। Mukhiya बन जाने के बाद सब अपने अपने रोटी रोजी में लग जाता है, जितना सोचता उतना कमाए, जितना हो सके उतना दलाली चलता है। लेकिन वही एक ये mukhiya है प्रभाकर जी, जो जिन्होंने जनता के लिए खड़े उतरे। दो बार इन्होंने पहले भी mukhiya बन चुके हैं, लेकिन इस बार ये खड़े नहीं हो रहे थे। जनता ने इनको खड़ा किया और जनता ने इन पे अपना सहयोग दिया और इनको जिताया। तो इन लोग ने भी ठान लिया कि इस बार जनता का विकास पूरी तरीके से करेंगे, गांव का विकास करेंगे, गांव के समाज का विकास करेंगे। एक एक मुद्दे की बात की जाएगी। जब ये एक एक मुद्दे की बात करते हैं तब पता चलता है कि सिस्टम में ही भ्रष्टाचार भरा हुआ है। तो ऐसे में गांव का या समाज का या पंचायत का क्या विकास हो सकेगा। सामने में आप पूछ सकते हैं कि सर जो आपने इस्तीफा दिया वो किस मुद्दे को लेके दिया और उसके बाद क्या ऐसा आपत्ति लगा आप?
देखिए, मूल रूप से जो 15वां वित्त है या खष्टम वित्त है जो हम लोगों को आता है इसमें, तो उसमें जो सीमित पैसा आता है और हम लोग चाह करके भी बहुत ज़्यादा उसे विकास नहीं कर सकते हैं और उसके लिए एक्स्ट्रा पैसा की व्यवस्था भी नहीं है। तब बच गया आपको मनरेगा योजना। इसके तहत अगर आप अच्छा काम करते हैं तो निश्चित तौर पे पैसा भी है और सरकार भी चाहती है लोगों को मजदूरी भी मिले और साथ ही विकास का भी काम हो। लेकिन हमारा मूल लक्ष्य था जो हम एक आदर्श पंचायत इसको हम कैसे बनावें, और इसके लिए हमने काम भी किया है। और इसमें हमारे जो वेंडर लोग हैं उनका भी काफ़ी सहयोग रहा है। जो बहुत सारे जो निजी विचार के लोग हैं जो चाहते हैं जो पंचायत का विकास हो, उनका भी पूरा भरपूर सहयोग मिला है, हर दृष्टिकोण से, पैसा से हो या जैसे भी हो। और मनरेगा कार्यालय जो है वो भेदभाव करता है। और जगह हम देखते हैं जो धड़ाधड़ काम होता है, अब कारण क्या है ये तो वही लोग बता पाएंगे, लेकिन मेरे पंचायत में जो गति चाहिए वो गति नहीं हो पाता है हमारे चाहने के बाद भी।
और लोगों का पैसा अटका हुआ है, लोगों का पैसा फंसा हुआ है, खास के जो जूनियर इंजीनियर लोग जो हैं वो समय नहीं दे पाते, नहीं देते हैं, और समय देते भी हैं तो उनकी आकांक्षा गलत आकांक्षा रहती है, जो उसका भी की कहते मतलब जो हमारे पंचायत के लोग इसको बर्दाश्त नहीं करते हैं। तो यही सब कारण था और हमारे काम में रुकावट आ रही थी, पंचायत के विकास के कार्य में रुकावट आ रही थी। तो जब हम चाह के भी हम पंचायत का विकास और लोगों की जो आकांक्षा है उस पर खरा नहीं उतर पाएंगे तो ऐसे पद रखने से क्या फ़ायदा।
जय श्री बिल्कुल। Mukhiya जी का कहना है कि अगर जब पंचायत का भला नहीं कर सके, हम ये पंचायत में mukhiya पद पर रह के नाम मात्र का रहें, तो ऐसा mukhiya बनने से तो त्यागपत्र ही बेहतर है। सर, आपके पंचायत में कुछ दिन पहले डीएम साहब आए हुए थे, कुछ छात्रावास आपको दिए हैं, क्या है वो पूरा मामला, वो बताइए थोड़ा।
देखिए, खास करके जो पंचायत के माध्यम से जो काम होता है, हमारा जो पावर है वो तो अपना उसके अनुसार जो काम होता ही है, लेकिन खास करके तीन योजनाएं। एक योजना जो है बंदा उच्च विद्यालय है, उसके भवन का, +2 के भवन का, वो आपको जो माध्यमिक शिक्षा के जो डायरेक्टर थे राम बुझावन चौधरी, उनके माध्यम से हमने करवाया था। दूसरा जो उप स्वास्थ्य केंद्र गौरा में है, उसको हमने अतिरिक्त स्वास्थ्य केंद्र में परिणत करवा करके उसके भवन निर्माण के दिशा में भी अग्रसर कार्रवाई हो रही है। तीसरा जो सबसे बड़ी बात है, जो हम डीएम साहब को इसके लिए हम धन्यवाद देना चाहते हैं, जो पूरे बिहार में मात्र तीन योजनाएं थी। अंबेडकर छात्रावास योजना, उसमें एक आपको था बघा में था, जहानाबाद में था और एक दरभंगा में। वह योजना डीएम साहब ने 720 बेड छात्रावास का है और बहुत भव्य मकान भी है उसका जो देखे हैं, और लगभग 3.5 बीघा ज़मीन में वो बनेगा। तो इसके लिए हमने ज़मीन भी उपलब्ध करवा दिया है। और 21 तारीख को जो आपको मंत्रिमंडल की बैठक थी उसमें वो पास भी हो गया, प्रशासनिक स्वीकृति भी उसको मिल गई है। इसके लिए दरभंगा डीएम को हम धन्यवाद देते हैं।
अच्छा सर, आप दूसरा भी रास्ता चुन सकते थे, लेकिन ये त्याग पत्र ही क्यों दिया? क्योंकि जनता को ले जा सकते थे आप, या फिर आला अधिकारी पे आप एफआईआर कर सकते थे, दूसरा भी रूट अपना सकते थे। आप इससे फ़ायदा सोच रहे हैं, दूसरा कोई आपका विरोधी जो आके पंचायत में फिर से चुनाव होता है, जीतता है, फिर पंचायत का तो हाल फिर भी बेकार रहेगा। हमको नहीं लगता है कि आपने बेहतर किया ये काम करके।
देखिए, हम खास करके सरकार का और इस विभाग के जो माननीय हमारे ग्रामीण विकास मंत्री हैं श्रवण कुमार जी, बहुत अच्छे व्यक्ति हैं और अच्छा मंत्री हैं, तो उनको भी इस मतलब जो धरातल से वाकिफ़ हम करवाना चाहते थे और इसलिए हमने खास करके हम अपना जो त्याग पत्र है जो हम उन्हीं को भेजा है, जो अब उनको फैसला लेना है, उनके विभाग को फैसला लेना है। और निश्चित तौर पे हमको लगता है जो जिस तरह से सुलझे हुए मंत्री हैं श्रवण कुमार जी, तो निश्चित तौर पे पूरे बिहार में कुछ न कुछ सुधार करेंगे।
आपका ये त्याग पत्र एक प्रयास है जो हर एक पंचायत का कुछ ना कुछ सुधार हो और जिसके कारण पंचायत का विकास हो सके। हमारे सामने थे Arga उसरी के Mukhiya जी। जुड़े रहे आप UMMEED 27 के साथ। धन्यवाद।